दोस्तों, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर भारत और पाकिस्तान बॉर्डर को लेकर और इस समय बीएसएफ की तरफ से जानकारी दी गई है कि भारत बॉर्डर के अंदर पाकिस्तान के कुछ स्टेल्थ ड्रोन देखे गए हैं और इनको इंटरसेप्ट करने में भारत को काफी ज्यादा परेशानी आने वाली है। दरअसल आप सभी को पता है कि पंजाब से सटा हुआ जो भारत और पाकिस्तान का बॉर्डर है, वहां पर पाकिस्तान छोटे-छोटे साइज के ड्रोनों के माध्यम से हथियार और मादक पदार्थों की भारत के अंदर तस्करी करता है और इनको भारत के अंदर सप्लाई किया जाता है। परंतु अभी स्क्रीन के ऊपर आप सभी आर्टिकल देख सकते हो, जिसमें हमारे बीएसएफ की तरफ से खुद यह जानकारी निकल के सामने आई है कि पाकिस्तान ने अपनी टैक्टिक्स के अंदर सबसे बड़ा बदलाव किया है और अब पाकिस्तान ऐसी गतिविधियों के लिए स्टेल्थ ड्रोनों का इस्तेमाल कर रहा है जिनको इंटरसेप्ट करना भारत के लिए काफी ज्यादा मुश्किल होने वाला है। दरअसल आप सभी को बता दूं कि बीएसएफ की तरफ से जानकारी दी गई कि पहले पाकिस्तान ऐसे ड्रोन का इस्तेमाल करता था जो कि तीन से चार किलो तक का वजन उठा सकते थे, साथ में इनकी आवाज को दूर से ही पहचाना जा सकता था, जिससे बॉर्डर के ऊपर हमारे जवान और हमारे एंटी ड्रोन सिस्टम इनको आसानी से काउंटर कर लेते थे। परंतु अब की बार जो पाकिस्तान की तरफ से ड्रोन इस्तेमाल किए जा रहे हैं उनका साइज ना सिर्फ काफी ज्यादा छोटा है बल्कि यह उड़ने पर आवाज ही नहीं करते हैं। इसके अलावा यह जो ड्रोन है वो मात्र 500 किलोग्राम का वजन उठाकर ही ले जाते हैं, जिसके कारण से छोटे साइज के होने के कारण और एक किलोमीटर की ऊंचाई पर उड़ने के कारण इनको इंटरसेप्ट करना भारत के लिए काफी ज्यादा मुश्किल हो रहा है। साथ में बीएसएफ की तरफ से जानकारी दी गई कि पिछले साल हमने ऐसे कुल मिलाकर पंचानवे ड्रोनों को जब्त किया था और इनके ऊपर हमारे तरफ से रिसर्च भी करी जा रही है, तो पता चला है कि यह जो सारे ड्रोन हैं वो चाइनीज मेड हैं और इनको स्टेल्थ बनाया जा रहा है ताकि ये साइज में छोटे हों, इसके अलावा आवाज भी ना करें, जिससे बड़ी आसानी से भारतीय क्षेत्र के अंदर घुसकर जो चाहें वो अपना मकसद पूरा कर सकते हैं। और यह भारत के लिए बड़ा ही खतरनाक कदम हो सकता है पाकिस्तान का, क्योंकि ऐसे ड्रोन भारत के लिए काफी खतरनाक होंगे। हालांकि ऐसा नहीं है कि केवल यह ड्रोन भारत के लिए सबसे बड़ा खतरा बन सकते हैं, हर खतरे का इलाज भारत के पास है। केवल भारत सरकार को बड़े पैमाने पर लेजर सिस्टम से लैस एंटी ड्रोन सिस्टम और जैमिंग तकनीक वाली जो पूरी सिस्टमेटिक प्रक्रिया है उसको बॉर्डर के चप्पे चप्पे के ऊपर इंस्टॉल करना होगा, अन्यथा कल को पाकिस्तान यदि इन ड्रोनों से भारत पर हमला करने का प्लान बनाता है तो फिर यह भारत के लिए बड़ा खतरनाक कदम हो सकता है।